Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपनी इंडियन इकोनॉमी बुक का चैप्टर नंबर थ्री करने वाले हैं, जिसका नाम है एलपीजी। एल बोले तो liberalisation, पी बोले तो Privatisation एंड जी बोले तो Globalization. ये पॉलिसी हमारी गवर्नमेंट लेके आई थी। क्यों लेके आई थी ये जानना सबसे पहले ज़रूरी है। ये पॉलिसी थी क्या वो तो हम समझेंगे, उसके बिना तो चैप्टर अधूरा है, चैप्टर का नाम ही ये है। लेकिन आखिर ये पॉलिसी आई क्यों थी, यानी कि ये एलपीजी आखिर आया क्यों था? सबसे पहले बात करते हैं गाइस, हम आज़ाद कब हुए थे? हम आज़ाद हुए थे 1947 में। सबको पता है न्यू जब हम लोग फर्स्ट फाइव ईयर प्लान बनाने लगे थे, यानी कि हमारे देश में हमारी सरकार आ चुकी थी, अब हमें देश को बढ़ाना था, तो 1951 में गाइस हम फाइव ईयर प्लान बनाने लगे कि भाई उद्देश्य सेट कर दिए, ये करेंगे देश में, ये आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, ओके। अब 1951 से हो चुके थे गाइस 40 साल। 40 साल बोले तो 1991 में आके गवर्नमेंट क्या देखती है कि हमारे देश में तो तरक्की नहीं हो रही। अब ये तरक्की क्यों नहीं हो रही थी? तरक्की इसलिए नहीं हो रही थी क्योंकि इसके पीछे बहुत सारे रीज़न थे, बट तरक्की नहीं थी, डेवलपमेंट नहीं थी, हमारे देश की हालत मिजरेबल थी, खराब थी, गतिहीन थी, कोई मूवमेंट नहीं थी हमारे देश की, ऐसे ऊंचाइयां छू रहा हो, सब जगह से हमें मतलब समझ लो मार पड़ रही थी हमारे देश को। तो अब गवर्नमेंट को लगा economic reform की ज़रूरत है, यानी कि हमारी इकॉनमी को दोबारा से रिफॉर्म करना पड़ेगा। और इसके पीछे जो छह रीजंस थे वो हमारी बुक में मेंशन करेगा, यानी कि वो छह बड़े रीजंस कि आखिर क्या ज़रूरत पड़ी हमें economic reform करने की, अपनी इकॉनमी को रिफॉर्म करना, दोबारा बनाने की, दोबारा से पॉलिसीज़ बनाने की, कि भाई ये पॉलिसीज़ जो पहले थी ना, जो हमने 1951 में अडॉप्ट करी थी, ये चल नहीं पा रही, 1991 में दोबारा से पॉलिसीज़ बनानी पड़ेंगी। अब वो पॉलिसीज़ क्या थी? एलपीजी थी, ठीक है। ये तो हम पढ़ेंगे गाइस कि एलपीजी में था क्या, लेकिन क्यों ये आया उसके पीछे ये तीन बड़े रीजंस, तीन नहीं छह बड़े रीजंस हैं जिसकी वजह से हमें अपनी पुरानी पॉलिसीज को हटाना पड़ा, नई पॉलिसी को लाना पड़ा। तो सबसे पहले रीजन क्या था? Poor performance of public sector. Public sector बोले तो गवर्नमेंट सेक्टर, उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, यानी कि इन 40 सालों में उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी। उन्हों मतलब जो भी हमारे पब्लिक सेक्टर थे, चाहे वो रेलवे था, चाहे उस समय तो आप समझ सकते हो कि प्राइवेटाइज इतने नहीं थे, अभी तो आज के टाइम में बिजली भी प्राइवेटाइज है, सब चीज़ें प्राइवेटाइज हो रही है। उस समय पे ज़्यादातर चीज़ें क्या थी, गवर्नमेंट के अंडर थी और उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी। आप जानते हो कि जब हमें सरकारी काम कोई कराना होता है तो कितनी रिश्वत देनी पड़ती है, राइट। तो उस समय पर भी गाइज वही चीज़ थी कि काम करके कोई राजी नहीं था, देश में परफॉर्मेंस एकदम पब्लिक सेक्टर की वर्स्ट होती जा रही थी। जो पब्लिक सेक्टर था काम भी नहीं कर रहा था, सरकार को कमा के भी नहीं दे रहा था, यानी कि लॉस सफर कर रहे थे हमारे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस। सो They are not doing good work. Okay, second, inefficient management, यानी कि गवर्नमेंट का जो मैनेजमेंट था ना वो बेकार सा था। क्यों बेकार था? देखो, घर का मैनेजमेंट क्या होता है, जब हम जितना कमा के लेके आए हम उसमें से खर्च कर ले और बचा भी ले, उसका मतलब होता है कि हम मैनेज अच्छा कर रहे हैं, राइट। अब गवर्नमेंट क्या कर रही थी, इनकम कम हो रही थी, खर्चे ज़्यादा थे। गवर्नमेंट को इनकम कहाँ से होती है, टैक्स वगैरह से होती है। अब इनकम तो हो नहीं रही थी लेकिन गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर ज़्यादा थे। सो गवर्नमेंट जो है देश को प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पा रही थी, अपनी यूनिट्स को प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पा रही थी, तो इनएफिशिएंट मैनेजमेंट था हमारी कंट्री में, ठीक है। थर्ड गाइस, इन्फ्लेशनरी प्रेशर, जो कि आज भी हर एक व्यक्ति इस चीज़ को फील कर रहा है गाइस कि महंगाई की दर कितनी बढ़ गई है। उस समय पर भी सेम चीज़ थी, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। गवर्नमेंट या आरबीआई कह लो, क्या होता था, मनी सप्लाई होती रहती थी देश में। अब महंगाई होती जा रही है लेकिन लोगों के पास इतने इनकम सोर्स नहीं है, महंगाई बढ़ रही है क्योंकि मनी सप्लाई इकॉनमी में आ गई है, पैसा इकॉनमी में आ गया है, डिमांड बढ़ती जा रही है बट सप्लाई नहीं है, राइट। सो इन्फ्लेशनरी प्रेशर यानी कि महंगाई की मार लोगों को पड़ रही थी क्योंकि इनकम सबके हाथों में नहीं आती। आज की डेट में लोग कहेंगे महंगाई बढ़ रही है लेकिन इनकम सबके हाथों में नहीं है। लाखों करोड़ों लोग इस समय पर बेरोजगार हो गए हैं आफ्टर द कोविड। उससे पहले भी थे, आज भी हो चुके हैं, उससे कई गुना ज़्यादा। सो महंगाई दस गुना ज़्यादा बढ़ रही है। सो इन्फ्लेशनरी प्रेशर उस समय पर भी था, आज भी है। सो, ये तीन चीज़ें तो गाइस गवर्नमेंट की, मतलब लाइक ये चीज़ें मेरे को ऐसा लगता है गवर्नमेंट के हाथ में होती है, वो चाहे तो इन चीज़ों को ठीक कर सकती है। आज चाहे तो पेट्रोल के प्राइसेस कम हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते, आज चाहे तो चीज़ें इंप्रूव हो सकती है, बट कुछ नहीं कह सकते हम। अब उस समय पर भी कुछ नहीं कह सकते थे, बट गवर्नमेंट को चलो खुद रियलाइज हो रहा था कि महंगाई बढ़ रही है। चौथी चीज़ गाइस, बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिशिट हो रखा था। डेफिशिट मतलब घाटा। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है guys? Balance of payment basically हम लोग बीओपी जिसे कहते हैं, बीओपी में गाइस हमारा इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट लिखा जाता है। अब जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तो हमारे पास पैसा आता है, इंपोर्ट करते हैं तो हमारे पास से फॉरेन एक्सचेंज चला जाता है बाहर। उस समय पर हमारा इंपोर्ट जो था वो बहुत ज़्यादा था एज कंपैरेटिव टू एक्सपोर्ट। क्यों ज़्यादा था गाइस ऐसा? वो इसलिए ज़्यादा था क्योंकि हमारे यहाँ पर जो देश में चीज़ें बनती थी वो थोड़ी महंगी बनती थी और फॉरेन कंपटीशन से मैच नहीं हो पाती थी, यानी कि महंगी भी और अच्छी भी नहीं थी। तो इस वजह से लोग ज़्यादातर इंपोर्ट करते थे, जबकि गवर्नमेंट ने रोक लगाई थी इंपोर्ट ज़्यादा ना हो, कोटा लगा दिया, टैक्सेस लगा दिया, टैरिफ लगा दिया, लेकिन फिर भी गाइस बहुत ज़्यादा इंपोर्ट होता था। तो डेफिशिट, हमें घाटा हो रहा था भाई, बाहर हमारे पास देश के बाहर इतना पैसा जा ही जा रहा है लेकिन आ नहीं रहा, क्या होगा, घाटा होगा। अब उस घाटे को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी टेक्निक भी यूज़ करी थी, लेकिन उस घाटे की वजह से यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट में नेगेटिव बैलेंस आने की वजह से, यानी कि अगर आप सपोज करो हमारे पास आ तो दस हज़ार करोड़ रुपए रहे हैं, लेकिन जा हमारे पास से बीस हज़ार करोड़ फॉरेन एक्सचेंज रहा है, तो हमने कमाया थोड़ी ना, हमने तो गवा दिया दस हज़ार। अब हमारा फॉल फॉरेन एक्सचेंज जो रिजर्व था वो फॉल हो गया, जो भी हमने पैसा जोड़ के गवर्नमेंट ने रखा था, आरबीआई ने रखा था, फॉरेन एक्सचेंज का कम पड़ता जाता था क्योंकि हम लोग इम्पोर्ट ज़्यादा कर रहे थे। इसकी वजह से गाइज हम लोग उधार बहुत ज़्यादा लेते थे, ह्यूज बर्डन ऑफ डेट। एक तो गवर्नमेंट उधार इन चीज़ों को भी पूरा करने के लिए लेती थी, और एक जो गवर्नमेंट के खर्चे थे इनएफिशिएंट मैनेजमेंट की वजह से जो खर्चे बहुत ज़्यादा थे गवर्नमेंट के, उनको पूरा करने के लिए भी उधार लेती थी। उधार कहाँ से लेगी? पब्लिक से लेगी, आरबीआई से लेगी और इंटरनेशनल बैंक से लेगी, ठीक है। तो जिसकी वजह से हम लोग ह्यूज बर्डन में थी गवर्नमेंट डेट की, यानी कि उसको उसको बहुत सारे लोगों का पैसा चुकाना था क्योंकि इनकम हो नहीं रही थी, खर्चे वो करे जा रहे थे। तो ये छह रीजन से गाइस जब इकॉनमी को लगा, यानी कि गवर्नमेंट को लगा इकॉनमी में रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। और आपको पता है गवर्नमेंट ने इसके लिए क्या किया था, सात बिलियन डॉलर का गाइस हम लोगों ने लोन लिया था। हमने नहीं, मतलब गवर्नमेंट ने लोन लिया था, सेवन बिलियन डॉलर्स का गाइस लोन लिया गया था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जो कि हमारा वर्ल्ड बैंक है, इंटरनेशनल बैंक में आते गाइस, वहां से उधार लिया गया था। तो उन्होंने बोला था अगर आप उधार ले रहे हो तो अपनी इकॉनमी को खोलो, अपनी इकॉनमी को वर्ल्ड लेवल पर लेके आओ, उन हमारे साथ ट्रेड करो, अदर नेशन के साथ ट्रेड करना पड़ेगा, आप अपनी इकॉनमी को बंद करके नहीं चल सकते। तो एलपीजी आया था। एलपीजी क्या होता है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी, बट हम लोग आप ज़रूर चेक करना गाइज 1991 का सात बिलियन डॉलर लोन आज की डेट में कितना पहुंच चुका है और कमेंट में ज़रूर बताना। लेकिन ये छह रीजंस है गाइस जिसकी वजह से हमारी गवर्नमेंट को लगा कि अब इकॉनमी में चेंज करने की ज़रूरत है, और उसने एक भारी मात्रा में लोन उठाया था। और आज की डेट में हमारा कितना लोन चल रहा है guys monetary international monetary fund world bank से, वो भी ज़रूर चेक करने चेक करके कमेंट में बताना। आई होप गाइस आपको ये पार्ट समझ आया होगा, और अगर समझ आया तो लाइक शेयर एंड कमेंट तो बनता है। और गाइस अगर आपका कोई भी डाउट है आप मेरे से इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey पूछ सकते हैं, या फिर youtube पे कमेंट के थ्रू। Thank you.